जय जय श्री हरि। व्रत करने के अलावा जया एकादशी की कथा का पाठ करना अथवा श्रवण करना भी काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। माना जाता है कि जया एकादशी का व्रत रखने वाले भक्तों को पिशाच योनि से मुक्त किया जाता है। इस संबंध में भगवान कृष्ण युधिष्ठिर को एक कहानी सुनाते हैं जो भविष्य उत्तर पुराण में वर्णित है। जया एकादशी व्रत कथा इस प्रकार है। एक बार नंदनवन नाम का एक स्थान था जहाँ उत्सव चल रहे थे, जिसमें कई संत, देवता और देवता शामिल हुए थे। कई गंधर्व पुरुष गा रहे थे और गंधर्व महिलाएं नृत्य कर रही थीं। उनमें पुष्यवती नाम की एक नर्तकी भी थी, जिसे माल्यवन नाम के गंधर्व का ध्यान आया और वे दोनों अपना ध्यान खो बैठे। परिणाम स्वरूप वे पूरी एकाग्रता के साथ अपने कार्य को करने में असमर्थ थे और उन्हें भगवान इंद्र द्वारा पिशाच योनि में जन्म लेने का श्राप दिया गया था। उन दोनों को स्वर्ग छोड़कर अपना शेष जीवन हिमालय पर्वत के पास एक जंगल में पिशाचों के शरीर में भटकते हुए बिताने को विवश होना पड़ा। दिन बीतते गए और उन्हें अपने शरीर को क्रियाशील रखने के लिए मुश्किल से कोई भोजन मिलता था। माघ मास की शुक्ल पक्ष की ekadashi का दिन था और माल्यवन और पुष्यवती दोनों ने पूरे दिन भोजन नहीं किया। रात ठंडी थी और वे दोनों बहुत दुखी थे। वे अपने किए पर पश्चाताप करते रहे और भगवान विष्णु से क्षमा याचना करते रहे। सर्द रात और भूख के कारण वे रात को जीवित नहीं रह सके और उनकी मृत्यु हो गई। इस प्रकार अनजाने में ही उन दोनों ने जया एकादशी का व्रत कर लिया और स्वर्गलोक को प्राप्त हुए। उन दोनों को वापस स्वर्ग में देखकर सभी चौंक गए और उनसे पूछा कि यह कैसे हुआ। उन्होंने पूरी कहानी बताई कि कैसे उन्होंने अनजाने में जया एकादशी का व्रत किया और भगवान विष्णु की कृपा से पिशाच योनि से छुटकारा पाने में सक्षम हो गए और वापस स्वर्ग लौट गए। ऐसी ही धार्मिक एवं पौराणिक कथाओं को सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे अपनों के बीच में शेयर अवश्य करें। जय जय श्री हरि।